Hello everyone. Today is our first lecture for CA Final Audit and Law February 2021 batch. इस वीडियो में मैं आपके साथ एक जनरल डिस्कशन कर रहा हूं about our classes, about the study material, about lecture plan and other things. किसी भी कोई पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर, सब्जेक्ट के टॉपिक के ऊपर कोई डिस्कशन नहीं है। आपका क्लासेस कैसे अवेलेबल होंगी, क्या लेक्चर प्लान होगा, उसके बारे में एक डिस्कशन कर रहा हूं। कुछ चीजें तो बेसिक हैं जिनके बारे में आपको पता ही है पहले से, कि जैसे total number of lectures, 60 lectures for audit and 60 lectures for law. एक लेक्चर की duration around two and half hour की होगी। हो सकता है कोई lecture two and half hour से कम का भी हो और हो सकता है कोई lecture two and half hour से ज्यादा का भी हो। वैलिडिटी 23 मंथ्स की है, व्यूज 1.7 टाइम्स है। ये सब चीजें तो मुझे लगता है आप लोगों को पता है, बट जो कुछ और चीजें हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूं वो है about books, about classes. First thing about the books. आप लोगों के पास दो तरह के बुक्स हैं। अब दो तरह की बुक्स कौन सी? एक तो है आपके पास आईसीएआई का स्टडी मटेरियल जो आईसीएआई ने दिसंबर 2020 में रिलीज किया है। दूसरे हैं हमारी बुक्स। आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में आपके पास दो बुक्स हैं, एक मेन बुक जिसके अंदर कॉन्सेप्ट भी है प्लस क्वेश्चन आंसर भी है, और दूसरी एक बुकलेट जो अभी आईसीएआई ने फरवरी के मंथ में ही रिलीज किया है, फरवरी 2021 में, दैट इज एमसीक्यू बुकलेट, जिसके अंदर कुछ एमसीक्यूज हैं, 100 के अराउंड एमसीक्यूज हैं और कुछ इंटीग्रेटेड केस स्टडीज डाली गई हैं। हम आपको जो बुक्स अवेलेबल कराएंगे, हमारी बुक्स में नंबर एक मेन बुक है, Main book it cover all concepts. Second, एक बुक जो आपको मिलेगी that is cracker, या आप इसको क्वेश्चन बैंक भी बोल सकते हैं। ये बुक क्वेश्चन आंसर्स, कौन से question answer? Descriptive question answers को कवर अप करेगी। थर्ड वन एमसीक्यू बुक। हमारी एमसीक्यू बुक के अंदर आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे plus integrated case studies. Now अब जो ये बुक्स हैं, इंस्टीट्यूट ने अपनी मेन बुक दिसंबर 2020 में नया एडिशन रिलीज किया है। इन बुक्स के अंदर जितने भी नए क्वेश्चंस को एड ऑन किया गया है या कोई नया कॉन्सेप्ट इंस्टीट्यूट ने एड ऑन किया, उन सब चीजों को हम अपने इस बैच में कवर अप करके चलेंगे। मेन बुक, इसके अंदर आपको सारे कॉन्सेप्ट्स मिलेंगे और जितने क्वेश्चन आंसर आईसीएआई ने नए डाले हैं अपने स्टडी मटेरियल में, लगभग मोर देन 90% क्वेश्चंस ऑलरेडी हमारी बुक्स में कवर हैं। बट कुछ क्वेश्चंस हैं जो इंस्टीट्यूट ने नए फ्रेम करके स्टडी मटेरियल में डाले हैं, उन क्वेश्चंस को हम अपनी क्लासेस में थॉरोली कवर अप करके चलेंगे। हम अपनी क्लासेस में आपको एक और कंटेंट प्रोवाइड करेंगे जिसका नाम है लेक्चर नोट्स, या आप उनको नाम दे सकते हैं क्लास नोट्स का। इन लेक्चर नोट्स, क्लास नोट्स के अंदर जितने भी मेन पॉइंट्स होंगे उन सारी चीजों को टेबुलर फॉर्म में, चार्ट फॉर्म में, डायग्रामेटिक फॉर्म में प्रेजेंट करने की कोशिश की जाएगी अलोंग विद एग्जांपल्स। जैसे मैं आपको दिखाता हूं, ये प्रोफेशनल एथिक्स इस लेक्चर वन का क्लास नोट है, जिसमें हम कोई मेन बुक, क्वेश्चन बैंक उसकी पर्टिकुलर बात नहीं कर रहे। जिस वे से एक स्टूडेंट को अपनी क्लासेस को कवर अप करना चाहिए, किसी टॉपिक को समझना चाहिए, उस तरीके से इन लेक्चर नोट्स को बनाया गया है। जब एक कॉन्सेप्ट बुक को बनाया जाता है तो कॉन्सेप्ट बुक के अंदर आप एक सीक्वेंस में सारे कॉन्सेप्ट को लेकर के चलते हैं। एक क्वेश्चन बैंक को बनाया जाता है तो आप एक सीक्वेंस में क्वेश्चंस को लेकर चलते हैं। बट आप जब अपनी स्टडीज करते हैं तो एक पर्टिकुलर सीक्वेंस जो मेन बुक की है या क्वेश्चन बैंक की है उसकी जगह पर एडवाइजेबल होता है कि आप एक पर्टिकुलर टॉपिक के हिसाब से पढ़ें और वो टॉपिक कहीं पर भी लिंक हो रहा है तो आपको साइमल्टेनियसली उस पॉइंट को पढ़ना होता है। तो उन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए हमने हर एक लेक्चर के लेक्चर नोट्स आप लोगों को अवेलेबल कराएँगे। जैसे ये लेक्चर वन है जो मैं प्रोफेशनल एथिक्स का लूँगा। इसमें पहला topic overview of code of ethics, जिसके थ्रू आपको आइडिया लगेगा कि इस चैप्टर में क्या-क्या मेन टॉपिक हैं जो आपको कवर अप करने हैं। फिर इसके बाद मैंने चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के शेड्यूल्स डाले जो इस चैप्टर का सबसे मेन टॉपिक है। फिर इसको रेलिवेंट सेक्शंस जो जिसको हमने कवर अप किया है उस फॉर्म में जिस फॉर्म में आप इन चीजों को और बेटर तरीके से समझ सकते हैं। जब हम मेन बुक की बात करते हैं, लेट से मैं आपको मेन बुक दिखाता हूं। मेन बुक के अंदर चाहे वो इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल है या हमारी बुक है या किसी भी और ऑथर की बुक है, वो एक पर्टिकुलर फॉर्मेट के हिसाब से डिजाइन होती है जिसमें आप एक-एक टॉपिक को डिटेल में, एक-एक टॉपिक को डिटेल के अंदर कवर अप करते हैं। जैसे ये overview of code of ethics आ गया कि इस कोड में क्या-क्या चीजों को कवर अप किया गया है। फिर ओवरव्यू ऑफ शेड्यूल्स आ गए, fundamental principles to be followed, पूरा एक एक टॉपिक डिटेल में चलता है इस तरीके से सारा। और फिर जब एक टॉपिक कंप्लीट हो जाता है तो उसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स आ जाते हैं। बट लेक्चर नोट्स के अंदर आपको किस तरीके से एक पर्टिकुलर टॉपिक को पढ़ना है और उससे रिलेटेड जुड़ी हुई कुछ चीजें वो इन लेक्चर नोट्स के थ्रू आप लोगों को अवेलेबल कराई जाएँगी। इन लेक्चर नोट्स की मदद से आप किसी भी चैप्टर को बहुत प्रॉपर तरीके से अंडरस्टैंड कर पाएँगे। कुछ टॉपिक्स मेन बुक के बड़े लेंथी होते हैं और कुछ की रीडिंग रिक्वायर्ड होती है, कुछ की डिटेल्ड कवरेज रिक्वायर्ड होती है, तो कि चीजों को बहुत ज्यादा रिपीट ना किया जाए तो मैंने कोशिश की है कि जिन चीजों को आपको रीड करना है सिर्फ वो इन्हीं लेक्चर नोट्स के अंदर हम स्पेसिफाई कर दें कि आपको इनको रीड करना है या लर्न करना है फ्रॉम द मेन बुक। जैसे सेक्शन टू, सबसेक्शन टू, इसके बाद नीचे एक लिस्ट थी और यहाँ मैंने लिख दिया read the entire list of services from the main book.
इसी तरह से फिर जब एक टॉपिक खत्म हुआ तो हमें उस पर्टिकुलर टॉपिक के क्वेश्चन किस समय करने चाहिए वो भी इन्हीं लेक्चर नोट्स के अंदर जैसे ही कोई टॉपिक खत्म होगा और मुझे लगता है कि हाँ इस टॉपिक के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की जा सकती है, तो आपको ये एक लाइन लिखी हुई मिल जाएगी, do practice questions on so and so topic. फिर इसके बाद जैसे आगे का टॉपिक चल रहा है, do practice questions on section 6। फिर ये topic reading from main book. Reading और लर्निंग, इन चीजों का ध्यान रखिएगा। रीडिंग मतलब एक बार आपने उसको रीड कर लिया, उसके कॉन्सेप्ट को समझ लिया, उसको आपको लर्न करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन उसके ऊपर फ्रेम होने के काफी कम चांसेस हैं। रीडिंग हर एक टॉपिक की रिक्वायर्ड है, उसका कारण है कि एमसीक्यूज किसी भी टॉपिक के ऊपर एज सच फ्रेम किया जा सकता है। इसी तरह से ये आपको लॉ के नोट्स अवेलेबल होंगे, हर एक लेक्चर के नोट्स, कोशिश है ये आपको कंप्यूटराइज नोट्स मिलेंगे और कुछ जगह पर हो सकता है वो मेरे रजिस्टर के हैंड रिटन नोट्स भी हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक एक टॉपिक को पढ़ेंगे, उनके नोट्स अवेलेबल होंगे। एक चैप्टर के अंदर क्या-क्या डिवीजन्स हैं, जैसे मैंने डायरेक्टर्स के चैप्टर में डिवाइड कर रखा है चार पार्ट में। पहला part requirement of directors and different types of director, second part appointment of director, third part disqualification, vacation, resignation, removal and fourth part other provision. फिर एक एक पार्ट की हम डिटेल्ड डिस्कशंस में जाएँगे, उनके एग्जाम्पल्स लेंगे। जैसे हर एक टॉपिक में लॉ के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जिसमें बहुत एग्जाम्पल्स लिए जा सकते हैं, तो वो example, example 1, example 2, example 3, example 4, 5 and so on. तो मेन चीज आपके पास बुक्स जो हैं वो इंस्टीट्यूट की भी अवेलेबल है, हमारी भी बुक्स अवेलेबल हैं। ये बुक आपको कॉन्सेप्ट प्रोवाइड करती है डिटेल्ड स्टडी के लिए, लेकिन जब आपको इन कॉन्सेप्ट को समझना है, इनको अप्लाई कराना है, इनकी केस स्टडीज कवर अप करनी है, तो ये लेक्चर नोट्स जो हैं ये आपको हेल्प करेंगे। ये लेक्चर नोट्स आपको जिस एक तो फॉर्मेट मैंने आपको ये दिखाया अभी कंप्यूटराइज्ड वाला, ये मिल सकते हैं। Most of the lectures audit के अंदर, लॉ के अंदर, मोस्ट ऑफ द लेक्चर्स इसी फॉर्मेट में मिलेंगे। बट कुछ लेक्चर्स जिनको हमने मेन बुक में से ही कवर अप किया होगा, उनके एज सच ये लेक्चर नोट्स अवेलेबल नहीं होंगे, और हो सकता है कुछ जगह पर ये मेरे हैंड रिटन हो instead of computerised. But definitely I believe कि ये लेक्चर नोट्स आपको सबसे ज्यादा मदद करने वाले हैं अपने सब्जेक्ट्स की प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग में।
इसके अलावा बात आ जाती है नंबर दो पर एमसीक्यूज की। इंस्टीट्यूट की जो एमसीक्यू बुकलेट है उसके अंदर 100 के अराउंड जनरल एमसीक्यूज हैं और 30 इंटीग्रेटेड केस स्टडी है जो इंस्टीट्यूट ने डाल रखी है। तो जो ये 100 एमसीक्यूज हैं या 30 इंटीग्रेटेड केस स्टडीज हैं, ये बेस्ड हैं एंटायर सिलेबस पर। टॉपिक वाइज इनको डिवाइड नहीं किया गया है। I will try कि जब एक चैप्टर कंप्लीट हो जाए तो उसके रिलेटेड एमसीक्यूज मैं आपको बता सकूं कि ये ये एमसीक्यू इस पर्टिकुलर चैप्टर के हैं, ताकि आप उन एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर सकें। और दूसरा तरीका यह है कि जब पूरा कंप्लीट सिलेबस हो जाए तब इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल उठाओ, ये एमसीक्यू बुकलेट वाला, और फिर सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लो। बट ये एडवाइजेबल नहीं है। तो मैं आपको जैसे जैसे एक एक चैप्टर खत्म होगा तो उस चैप्टर के कौन-कौन से एमसीक्यूज हैं जो आईसीएआई की बुकलेट में डले हुए हैं, उनका नंबर आपके साथ शेयर करूंगा, सो that आप उन एमसीक्यूज की साथ-साथ अपनी प्रैक्टिस कर लें। हाँ, हमारी बुक में एज सच कोई इशू आएगा ही नहीं, क्योंकि वहां पर चैप्टर वाइज एमसीक्यूज गिवन है। और इंटीग्रेटेड केस स्टडीज ये आपको प्रैक्टिस करनी है जब आपका कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा, क्योंकि इंटीग्रेटेड केस स्टडीज के अंदर एक से ज्यादा टॉपिक्स इन्वॉल्व होते हैं। तो ये तो बात हो गई अबाउट स्टडी मटेरियल की या हमारी बुक्स की। आईसीएआई का जो रिवाइज स्टडी मटेरियल है दिसंबर 2020, उसको हम थॉरोली कवर अप करेंगे। उसमें जो भी नए क्वेश्चंस ऐड हुए हैं उनको हम अपनी क्लासेस का पार्ट बनाएंगे। एमसीक्यूज वो मैं आपको चैप्टर वाइज सेग्रीगेट करके प्रोवाइड करा दूंगा। हमारी बुक के एमसीक्यू चैप्टर वाइज है, वहां पर आपको कोई इशू आने वाला नहीं है। ये बुक्स, तीनों books, main book, cracker and MCQ, ये तीनों बुक की आपको हार्ड कॉपी मिलेगी। और जो लेक्चर नोट्स हैं या क्लास नोट्स हैं ये आपको पीडीएफ की फॉर्म में अवेलेबल कराए जाएंगे। अच्छा, अब इसमें एक और चीज है जो थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा। अब वो क्या है सुनिए। इंस्टीट्यूट अपने स्टडी मटेरियल को टाइम टू टाइम रिवाइज करता है और एक नया स्टडी मटेरियल देने के बाद भी उसके अंदर कंसिस्टेंट चेंजेस लाता है। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं कि दिसंबर 2020 में स्टडी मटेरियल रिलीज्ड हुआ, और स्टडी मटेरियल रिलीज होने के जस्ट कुछ दिन के बाद फरवरी 2021 में चार चैप्टर फिर चेंज हो गए। अब आप जब इन चेंजेस को देखते हैं तो थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं कि हाँ अब फिर चेंज हो गया। वो चेंजेस बड़े माइनर होते हैं, बहुत माइनर होते हैं। We will try कि हाँ जितने भी चेंज हुए टाइम टू टाइम उन चेंजेस को हम आप लोगों को कवर अप करवा सके। तो उसके लिए आपको जो हमारी वेबसाइट है A L T classes dot in, उसके नॉलेज पोर्टल के ऊपर ये अमेंडमेंट्स का कंटेंट मिल जाएगा, या फिर इस कंटेंट को मैं रेगुलर बेसिस पर जो हमारा टेलीग्राम चैनल है ए एल टी क्लासेस के नाम से, उसके ऊपर भी अपलोड करता रहता हूं। जैसे मैं आपको छोटे से कुछ एग्जाम्पल देता हूं। अभी आईसीएआई ने अपना स्टडी मटेरियल इशू किया दिसंबर 2020 में। हमने अपनी बुक्स इशू की कब? नवंबर 2020 में। अब नवंबर 2020 में बुक्स आई हमारी, दिसंबर 2020 में इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल आया, इंस्टीट्यूट ने अपने स्टडी मटेरियल को अपडेट किया, उसके बेस पर फिर हमने अपने लेक्चर नोट्स को अपडेट किया। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद फिर बहुत significant changes time to time आए। मैं आपको दो छोटे-छोटे से एग्जांपल दे रहा हूं। लाइक डेफिनेशन चेंज हुई स्मॉल कंपनी के क्राइटेरिया में। जो स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन थी उसमें जो paid up capital and turnover का क्राइटेरिया था, वो क्राइटेरिया अब चेंज हुआ। तो जैसे ही वो क्राइटेरिया चेंज हुआ, उसके साथ इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में जो टॉपिक थे स्मॉल कंपनी से रिलेटेड, या हमारे बुक्स के अंदर जो टॉपिक थे स्मॉल कंपनी से रिलेटेड, उन सब में ऑफ कोर्स चेंज आना ही आना है। अब जब वो उनमें चेंज आना है तो वो चेंज हम आपको कैसे अवेलेबल कराएंगे? वो चेंज भी सारा आपको कैसे मिलेगा? लेक्चर प्लान के थ्रू मिलेगा। और जो हमारे बुक्स का कंटेंट है वो हम चेंज करेंगे, उसका चेंज्ड कंटेंट भी आपको कहां पर अवेलेबल होगा? वो टेलीग्राम चैनल पर या हमारी वेबसाइट के नॉलेज पोर्टल पर। जो चेंज है वो हमारे कोर्स का एक इंटीग्रल पार्ट है। इस चेंज से आप घबरा नहीं सकते, इस चेंज को छोड़ नहीं सकते। रीजन, ये चेंज कंसिस्टेंट बेसिस पर चलता है। नवंबर 20 में हमने बुक्स रिलीज की, दिसंबर 2020 में आईसीएआई का नया स्टडी मटेरियल आ गया, उसके अंदर कुछ टॉपिक उन्होंने नए ऐड कर दिए, कुछ टॉपिक उन्होंने हटा दिए, और जनवरी फरवरी में मिनिस्ट्री ने काफी सारी चीजों को चेंज किया, जिसमें मैंने कुछ एग्जाम्पल आपको बताए। स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन चेंज हुई, कॉम्प्रोमाइज, एमलगमेशन, अरेंजमेंट्स, उसके नए रूल्स आए, लिस्टेड कंपनी उसकी डेफिनेशन के अंदर एक नया प्रोवाइजो डाला गया, कंपनी अमेंडमेंट एक्ट कंपनी अमेंडमेंट एक्ट 2020 जब इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल आया था दिसंबर 2020 में, कंपनी अमेंडमेंट एक्ट 2020 नोटिफाई नहीं हुआ था, उसके प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं हुए थे। बट क्योंकि वो एप्लीकेबल तो होंगे, हमने अपनी बुक्स में उनको डाल दिया और साथ में एक कमेंट डाल दिया येट टू बी नोटिफाइड। अब कुछ सेक्शन जनवरी में नोटिफाई हो गए, कुछ सेक्शन फरवरी में नोटिफाई हो गए, और वो 30 अप्रैल तक जितने भी सेक्शंस नोटिफाई हो जाएंगे कंपनी अमेंडमेंट एक्ट 2020 के, वो सारे नवंबर 2021 के एग्जाम में अप्लाई होंगे, चाहे वो ऑडिट के अंदर हो या वो लॉ के अंदर, दोनों पेपर में आएंगे। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए कि देखो इंस्टीट्यूट भी अपना स्टडी मटेरियल हर महीने निकाल नहीं सकता, हम लोग भी अपनी बुक्स हर महीने प्रिंट करा नहीं सकते, वो तो साल में दो बार ही प्रिंट होती हैं, एक बार नवंबर के मंथ में, उसके बाद जाकर वो मई में दोबारा उसका नया एडिशन आएगा। तो हम आपको कैसे updated content time to time देते रहें, तो उसका जो मुझे वे आउट मिला वो था lecture notes. Earlier I used to make the lecture notes in the class itself. पहले मैं क्लासेस के अंदर ही उन चीजों को नोट डाउन करता था। अब क्लास में रजिस्टर के ऊपर लिखवाया तो ठीक है, आपने भी वो रजिस्टर बना लिया, लेकिन वो नोट्स चेंज नहीं हो सकते। दैट वाज द रीजन कि मैं उन जो क्लास के अंदर नोटिंग कराता था उसको मैंने कन्वर्ट करने की कोशिश की, किस फॉर्म में? इस फॉर्म में। जैसे अब कोई भी चेंज आ जाता है तो मुझे यदि कोई नया चेंज डालना है तो ठीक है, मैं इन नोट्स में आराम से चेंज कर सकता हूं और नए नोट्स की पीडीएफ वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करा सकता हूं, अपनी वेबसाइट के नॉलेज पोर्टल पर भी अवेलेबल करा सकता हूं। और जब टेलीग्राम चैनल पर अपलोड होगी तो वहां मैं कमेंट डालता ही हूं कि ये चेंज किया गया है। तो इससे आप अपडेटेड रह सकते हैं। जो टॉपिक जिसके अंदर भी चेंज हो रहा है उसके थ्रू जो हम इस डॉक्यूमेंट्स को टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करते हैं उसके थ्रू आप अपने आप को अपडेट कर सकते हैं। तो लेक्चर के जो ये नोट्स हैं, लेक्चर नोट्स, ये आपको बहुत बहुत हेल्प करने वाले हैं। आपका कुछ का एग्जाम नवंबर 21 में होगा, कुछ का मई 22 में, कुछ का नवंबर 22 में। दो छोटे-छोटे चेंज हम हमेशा एक्सपेक्ट करते हैं, तो जो ये छोटे-छोटे चेंजेस हैं, इन चेंजेस से भी आपको अपने आप को अपडेट रखना है। तो वो अपडेट आपको मिलेगा कहां से? लेक्चर नोट्स के थ्रू मिलेगा।
ये बात हो गई बुक्स की। आईसीएआई का स्टडी मटेरियल जो दिसंबर 2020 का है या उसके बाद जो भी नया स्टडी मटेरियल यदि कोई आता है तो उसको हम पूरा कंसीडर करके चलेंगे। हम अपनी बुक्स आपको तीन प्रोवाइड कर रहे हैं, एक मेन बुक, एक क्रैकर और एक एमसीक्यू। लेक्चर नोट्स आप लोगों को आपकी गूगल ड्राइव पर अवेलेबल हो जाएंगे और इसके अलावा जो हमारी वेबसाइट है उसके नॉलेज पोर्टल पर भी मैं इसको अपलोड करा दूंगा, A L T classes dot in, और जो टेलीग्राम चैनल है ए एल टी क्लासेस के नाम से, उस पर भी ये लेक्चर नोट्स अवेलेबल होंगे। तो ये तो बात हो गई बुक्स की। अब इसके बाद मुझे आपके साथ एक डिस्कशन करनी है as to the lecture plan. For each subject, for audit as well as law, total number of lectures will be 60. 60 lectures for audit and 60 lectures for law. और लेक्चर का जो ड्यूरेशन है वो है two and half hour, plus minus कुछ भी हो सकता है। टॉपिक छोटा होगा तो टू एंड हाफ आवर से पहले खत्म हो जाएगा, टॉपिक बड़ा होगा तो टू एंड हाफ आवर से ज्यादा लग सकता है। गूगल ड्राइव रिकॉर्डिंग क्लासेस हैं तो इसमें ऐसा कोई इशू नहीं है, आपको कहीं जाना है क्लासेस को रोको, अपना काम करके आओ और आकर वापस दोबारा से स्टार्ट कर लो। एक डिटेल्ड लेक्चर प्लान हमने आप लोगों को अवेलेबल कराया है। ये टेंटेटिव लेक्चर प्लान है 60 लेक्चर्स का, जिसमें 8 क्लासेस प्रोफेशनल एथिक्स की, 14 क्लासेस स्टैंडर्ड्स की एंड 14 क्लासेस कंपनी ऑडिट की, 16 classes different types of audit की and 8 classes audit of different entities की है। लॉ के पेपर में 30 क्लासेस कॉर्पोरेट लॉ की हैं and 30 classes security and economic laws की हैं। ये कंप्लीट एक लेक्चर प्लान है कि किस टॉपिक के ऊपर कितने लेक्चर्स आप लोगों को मिलेंगे और एक टॉपिक का लेक्चर नंबर क्या होगा। जैसे आईबीसी, इनके लेक्चर नंबर होंगे 41 से 46। ऑडिट अंडर फिस्कल लॉज, इनके लेक्चर नंबर होंगे ऑडिट के फोल्डर में 43 से 48। लेक्चर नंबर यही रहेंगे। हाँ, अब जो क्लासेस हम आप लोगों को अवेलेबल करा रहे हैं उसका एक टेंटेटिव प्लान ये है। फरवरी में एथिक्स, ऑडिट के अंदर एथिक्स की क्लास और लॉ में डायरेक्टर्स के फर्स्ट चैप्टर की क्लास। मार्च के अंदर स्टैंडर्ड्स की क्लासेस और लॉ के अंदर डायरेक्टर के रिमेनिंग चैप्टर और एक इंस्पेक्शन चैप्टर की क्लासेस अवेलेबल होंगी। इस तरीके से ये एक टेंटेटिव प्लान बनाया गया है। और इसके अंदर एक और मेन चीज है जो जनरली स्टूडेंट्स का जो डाउट आता है, सर क्या ये सारी की सारी क्लासेस नई रिकॉर्डिंग होंगी? तो इसमें मैं एक चीज क्लियर करना चाह रहा हूं, जिन टॉपिक्स के अंदर सब्सटैंशियल सिग्निफिकेंट चेंजेस हैं वहां पर क्लासेस नई रिकॉर्डिंग्स होंगी, बट जिन टॉपिक्स के अंदर कोई चेंज नहीं है, जैसे स्टैंडर्ड्स की बात करूं मैं तो स्टैंडर्ड्स के टॉपिक में कोई चेंज नहीं है और मैंने इसको अभी लास्ट बैच के अंदर ही इन क्लासेस को नया रिकॉर्ड किया था। तो जिन टॉपिक्स में कोई चेंज नहीं है उनकी जो लेटेस्ट अवेलेबल रिकॉर्डिंग होगी वो हम आप लोगों को अवेलेबल करवाएंगे, जिन टॉपिक्स में कोई चेंज नहीं है। और जिन टॉपिक्स के अंदर चेंजेस हैं तो डेफिनेटली उनकी नई क्लास रिकॉर्ड होगी। और इसमें जैसे सीक्वेंस हमने बना रखी है, एक टेंटेटिव प्लान दिया हुआ है फरवरी का, मार्च का, अप्रैल का, बट हो सकता है कि जो लेक्चर्स अवेलेबल करवाए जाए वो थोड़े से इंटरचेंज हो सकते हैं depending upon certain aspects, like, uh, कुछ टॉपिक्स की रिकॉर्डिंग होनी है नई, तो नई रिकॉर्डिंग होनी है और अभी रिकॉर्डिंग हो नहीं पाई किसी भी रीजन से, तो मैं आपको जो दूसरे टॉपिक है जिनके अंदर किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं है वो क्लासेस आपको अवेलेबल करा दूंगा और उसकी ड्यू नोटिफिकेशन आप लोगों तक टेलीग्राम के थ्रू शेयर कर दूंगा। सो, ये हमारा एक टेंटेटिव लेक्चर प्लान है। मंथ वाइज क्लासेस की अवेलेबिलिटी क्या होंगी वो इसके अंदर गिवन है आपको। अच्छा, मैंने आपके साथ अब क्लासेस की डिस्कशन कर ली, लेक्चर प्लान की डिस्कशन कर ली, बुक्स की डिस्कशन कर ली, और इसके अलावा क्या चीजें हो गई।
नंबर तीन, मिसलेनियस। मिसलेनियस जो जो चीजें मेरे माइंड में आती जा रही हैं कि बच्चों के कुछ डाउट्स होते हैं तो उन चीजों के ऊपर मैं आपके साथ डिस्कशन कर रहा हूं। यहां पर स्टूडेंट्स के डाउट आते हैं as to quick revision charts. Quick revision charts, they are under updation, changes हैं कुछ और कुछ नए टॉपिक्स इनमें ऐड कर रहा हूं, तो अंडर अपडेशन है और अवेलेबल, इनकी अवेलेबिलिटी फॉर नवंबर 2021 एग्जाम मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं हम बाय एंड ऑफ जुलाई या बाय मिड ऑफ अगस्त नए क्विक रिवीजन चार्ट्स रिलीज कर देंगे। नंबर दो, कुछ मैसेजेस बच्चों के होते हैं एज टू डाउट्स कि सर हमें क्लासेस में किसी तरह का कोई डाउट आता है तो हम उस डाउट को कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए आप मुझे ईमेल कर सकते हैं cacs.gargpankaj@gmail.com। कुछ स्टूडेंट्स का डाउट आता है, सर क्या जो लेक्चर नोट्स हैं उनका जो पीडीएफ है क्या वो प्रिंटेबल है? जी हाँ, वो प्रिंटेबल है, आप उनका प्रिंट निकाल सकते हैं। कुछ बच्चों का डाउट आता है क्या सर वो हमें लिखने चाहिए? सेल्फ राइटिंग, आप खुद उनको लिखें नोट्स में से देखकर, दैट इज एडवाइजेबल। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स का कहना है कि सर ये तो एक डुप्लीकेशन है, तो ऐसी यदि आपको लगता है कि वो एक डुप्लीकेशन है और आपको उसको लिखने की जरूरत नहीं है, इट्स ओके, आप उसका प्रिंट आउट निकाल लो, कोई इशू नहीं है उसमें।
डाउट्स की बात हो गई, लेक्चर नोट्स की बात हो गई, क्विक रिवीजन चार्ट्स की बात हो गई, बुक्स मैंने आपको वैसे बता भी दिया था बट फिर भी दोबारा बता दूं। बुक्स जो फिजिकल फॉर्म में है आपको तीन बुक बैच के साथ मिलेंगी, एक मेन बुक, दूसरा क्वेश्चन बैंक जिसको क्रैकर का नाम दिया जाता है, और तीसरा एमसीक्यू की बुक। और इसके अलावा तो मुझे लगता है बच्चों के इन जनरल कोई डाउट्स, हाँ अमेंडमेंट्स, ये तो बहुत बड़ा डाउट तो रह ही गया, अमेंडमेंट्स। हम ये बैच नवंबर 21 एग्जाम को टारगेट करके चल रहे हैं। नवंबर 21 के एग्जाम में थर्टीएथ अप्रैल तक की सारी अमेंडमेंट्स आएंगी और उसके बाद हो सकता है इंस्टीट्यूट अपनी तरफ से किसी टॉपिक को ऐड कर दे, किसी टॉपिक को डिलीट कर दे, हटा दे सिलेबस से। उस कुछ स्टूडेंट्स का एग्जाम मई 22 में है, कुछ का उसके बाद है। तो जो अमेंडमेंट्स हैं वो एवरी ईयर मैं दो बार in the month of March for May exams, in the month of September for November exams, mid of March में एंड मिड ऑफ सितंबर में ये अमेंडमेंट्स टेलीग्राम पर और जो हमारी वेबसाइट है उसके नॉलेज पोर्टल पर शेयर करता हूं। जो इसका कंटेंट है अमेंडमेंट्स का, notes that is for all amendments and videos for all main topics. कई बार क्या होता है, बहुत छोटी-छोटी अमेंडमेंट होती है लेकिन कहीं से भी वो रेलिवेंट नहीं होती, उनको मैं नोट्स में जरूर कवर अप करूंगा, लेकिन हो सकता है जो वीडियोस हों वो सिर्फ मैं जो मेन टॉपिक हैं जिनके ऊपर क्वेश्चंस बनने के आसार हैं, क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं, वो उनके ऊपर रिकॉर्ड करूंगा। ये हो गई अमेंडमेंट्स की बात। तो अच्छा, अब जिन स्टूडेंट्स का नवंबर 21 में एग्जाम है, क्या उनको अमेंडमेंट्स देखनी पड़ेंगी? हमारा बैच फरवरी में स्टार्ट हो रहा है, जून में खत्म कर रहा हूं। जून में खत्म करने का मेरा ऑब्जेक्टिव ही ये था कि अप्रैल में जो अमेंडमेंट्स आनी है वो मैं आपको क्लासेस के अंदर ही कवर अप करा दूं, ताकि तभी बैच जून तक लिया है। मई के अंदर जो नए क्वेश्चंस आएंगे, एग्जाम होगा, उसको भी मैं बैच में कवर अप कर लूं। That was the reason कि मैंने एंड ऑफ जून टारगेट किया है बैच की कंप्लीशन का। बट उसके बाद भी नहीं पता ना कि क्या अमेंडमेंट्स, आ, इंस्टीट्यूट अप्लाई कर दे, कुछ नए टॉपिक ही डाल दे सिलेबस में, जैसे स्टडी मटेरियल के थ्रू अब डाल दिए।
तो यदि ऐसा कुछ भी होता है देन नवंबर 21 के स्टूडेंट्स को मिड ऑफ सितंबर 2021, सितंबर के मिड तक वो अमेंडमेंट्स अवेलेबल होंगी। जिन स्टूडेंट्स का मई 22 में अटेम्प्ट है उनको हर 6 महीने पर अमेंडमेंट्स देखनी पड़ेंगी, सितंबर 21 वाली और मार्च 22 वाली। जिन स्टूडेंट्स का नवंबर 22 अटेम्प्ट है, अब आप कहोगे सर इतना तो हम समझ गए, समझ तो गए होंगे बेटा, लेकिन कई बार ऐसे मैसेज आते हैं कि सर आपने नवंबर 21 वालों का बता दिया, मई 22 वालों का बता दिया, नवंबर 22 वालों का नहीं बताया। ये लो, उनको 3 अमेंडमेंट देखनी पड़ेंगी, जिनका इनके बाद है उनको 4 अमेंडमेंट्स देखनी पड़ेंगी। और ऐसा नहीं है तो कि बहुत बड़ी-बड़ी अमेंडमेंट्स हो जाएँगी, कोई ऐसे बहुत बड़ी-बड़ी अमेंडमेंट्स के कोई आसार नहीं है। तो ये बात हो गई हमारी अमेंडमेंट्स की। अमेंडमेंट्स की बात हो गई, चार्ट्स की बात हो गई, डाउट्स की बात हो गई, लेक्चर नोट्स की बात हो गई, और इसके अलावा और क्या है? हम्म। इसके अलावा तो अब फाइनली है आप लोग अपनी क्लासेस को देखना शुरू करें। क्लासेस में मैं आपको ऑडिट के अंदर, ऑडिट में फरवरी के मंथ में instead of professional ethics standards की क्लासेस अवेलेबल करा रहा हूँ। लेक्चर नंबर 9 से लेकर लेक्चर नंबर 22। लॉ के अंदर फरवरी में डायरेक्टर्स का जो चैप्टर 1 हमने शेड्यूल कर रखा था, लेक्चर नंबर 1 टू 7 ये अवेलेबल करवा रहा हूँ। ये classes most probably by twenty second of February आपकी गूगल ड्राइव पर अपलोड हो जाएँगी। और इसके अलावा क्लासेस की भी बात हो गई। अच्छा, अब स्टूडेंट्स का अगला डाउट आएगा, सर प्रोफेशनल एथिक्स के जो लेक्चर है 1 टू 8 वो कब अवेलेबल कराओगे? वो भी मेरी कोशिश है by end of February available करा दूँ।
Standards lecture number 9 to 22, lecture number 1 to 27, ये क्लासेस आपके गूगल ड्राइव पर ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी तक अपलोड हो जाएंगी। और जो प्रोफेशनल एथिक्स की क्लासेस हैं वो भी, उनको मैं नया रिकॉर्ड कर रहा हूं प्रोफेशनल एथिक्स की क्लासेस को, तो वो क्लासेस भी आप लोगों को फरवरी 21 एंड 28 फरवरी तक कोशिश है मेरी, वो भी मैं इसी मंथ में आप लोगों को अवेलेबल करा दूंगा। ठीक है, ये भी हो गई बात हमारी। बस आई थिंक सो जो मुझे मेन चीजें डिस्कस करनी थी वो हो गई हैं। और wish you all the best. Classes को अच्छी तरह से कवर अप करिएगा। हर एक क्लास के बाद उसकी रिवीजन मस्ट है, जरूर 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 करिएगा। जब एक चैप्टर खत्म हो जाए तो उनके क्वेश्चन आंसर्स की प्रैक्टिस, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की as well as descriptive questions की प्रैक्टिस, वो भी ध्यान से करिएगा, जरूर करिएगा। ठीक है, thank you very much and good bye.